दोस्तों किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि दुनिया में तुम सब कुछ छोण देना लेकिन कभी भी मुस्कुराना और उमीद मत छोणना क्योंकि आप मुस्कुराना छोण दिये तो ये दुनिया आपके उदास चेहरे को और भी दुखी कर देगी और आपको इतना ज्यादा चोण पहुचाएगी कि आप कभी फिर मुस्कुरान ही पाओगे और हमेशा कभी भी उमीदे मत तोड़ना अपने आप से उमीद लगाना कि मैं जिन्दगी में कुछ न कुछ अच्छा जरूर कर जाओंगा आखरी वक्त तक कोशिश करते रहे जीवन की आखरी सांस तक लड़ते रहे अपने मंजल को पाने के लिए अपने लक्ष को पाने के लिए या फिर आप जो अपने जीवन में चाहते हो से हासल करने के लिए जीवन की आखरी सांस तक इनसान को प्रयास करना चाहिए इनसान बहुत जल्दी हार मान लेता है, इनसान बहुत जल्दी तूड़े आता है लेकिन अगर आप सच में जीवन में कुछ करना चाहते हैं तो अपने आप को मजबूत बनाएए अंदर से मजबूत जिस दिन हो जाएंगे, उस दिन बाहरी मुश्किलें आपको बहुत ही आसान लगेंगी और उन मुश्किलों और चुनोतियों को आप लड़ते हुए अपनी मंजिल तक बड़े आसानी से पहुंच सकते हैं दोस्तों, ये बातें अगर आपके दिल तक पहुंची हूँ, तो इन बातों को हमेशा दिमाग में रखिएगा क्योंकि इनसान जब तक वीडियो देखता है, जब तक ये बातें को सोचता है, तब तक वो पॉजिटिव रहता है लेकिन जैसे ही वो कुछ ऐसे महौल में चला जाता है, फिर से उसका दुमाग वैसे ही नेगटिव एनरजी क्रियेट करने लगता है अमेशा कभी भी जीवन में नेगटिव मत हूँ, पॉजिटिव एनरजी खुद से सेल्फ मोटिवेशन की जरुरत होते हैं इनसान को जब आप अपने दिमाग से खुद पॉजिटिव रहेंगे तो आप जीवन में सब कुछ कर सकते हैं यकीन मानिये आपकी पॉजिटिव एनरजी ही आपका जीवन है, आपके खुशियां ही आपका जीवन है और वो खुशियां आएंगी आपकी अच्छी सोच से, आप अच्छे लोगों से मुलाकाद करें, आप अच्छे लोगों के बारे में पढ़ें, आप अच्छे लोगों के बारे में जानना चाहें क्योंकि आप जब अच्छी अच्छी चीजे देखेंगे तो स्यम आप अच्छे बनने के लिए कुशिश करते रहेंगे और जब आपके दिमाग में नेगटिव विचार चलने लगते हैं तो आप और भी डूपते चले जाते हैं इसलिए नेगटिव एनरजी को अपने आप से दूर ही रखें क्योंकि जितना दूर वो रहेगी उतना ही जादा आपके लिए अच्छा होगा ये बाते अगर आपको पसान आई हो तो बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धनेवाद हमेशा मुस्कुराते रहें और कभी भी अपने आप से उमीद मत छोनें कि मैं ऐसा नहीं कर सकता हमिशा जीवन में लड़ते रहें संघर्स ही जीवन होता है और संघर्स ही चुनोती होती है जिस दिन आप उस संघर्स को अपने जीवन से अलग करेंगे उस दिन आप अपने जीवन में कमजोर हो जाएंगे इसलिए संघर्स करते रहे जिस प्रकार के इस जीवन को हर एक इंसान अपने जीवन को संघर्स में बनाता है उसी प्रकार अपने आप जीवन को संघर्स करते रहिए संघर्स सील होते रहिए बाते पसंद आई हो तो बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद